Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे स्टेमिटील इंजेक्शन के बारे में। तो हम सीखेंगे ये इंजेक्शन के बेसिक यूज़ के बारे में कि कौन से अलग-अलग मेडिकल कंडीशंस के अंदर ये इंजेक्शन को यूज़ किया जाता है। साथ ही जानेंगे उसके डेली Dose के बारे में कि डेली कितना Dose जो है वो पेशेंट को दिया जाता है, उसके Side effects जानेंगे और Warning एंड कॉन्ट्राइंडिकेशंस की डिटेल स्टडी करेंगे ये लेक्चर के अंदर। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for being PHARMAROCKS family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए study material, test series and disease and medicine related course PHARMAROCKS की ऐप ऊपर, कि जहाँ पे सीखिए अलग अलग दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में, उनके dose, side effects, warning and contraindications एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में, वो भी सरल भाषा में PHARMAROCKS की ऐप ऊपर। तो अभी डाउनलोड कर लीजिए एप्लीकेशन PHARMAROCKS की जो एंड्रॉयड एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पे, APPLE iPhone ऐप है ऐप स्टोर पे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और एक्सेस करिए study material, test series and video lectures PHARMAROCKS की मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर। तो Android user Android app download करिए, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब समझते हैं स्टेमिटील इंजेक्शन के बारे में। तो ये इंजेक्शन ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम कहते हैं Antiemetics या फिर Antivertigo medicine. तो Antiemetics या फिर Antivertigo ऐसे मेडिकेशन होते हैं कि जब किसी को चक्कर आते हैं या फिर उल्टी वगैरह होती है, जी घबराते, तो ऐसे कंडीशन में ये दवाइयाँ यूज़ की जाती है। तो स्टेमिटील जो है वो एक ब्रांड नेम है कि जिसके मैन्युफैक्चर है एबॉट फार्मास्यूटिकल, और इसके अंदर जो सॉल्ट कंपोजिशन आप देखो तो वो है Prochlorperazine 12.5 मिलीग्राम की। जो मेन इसके अंदर जो कोई मेडिकेशन है तो वो है Prochlorperazine. आगे समझते हैं उसके डिटेल। तो एबॉट फार्मास्यूटिकल के बारे में हम जानें तो ये एक अमेरिकन मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनी की जो बहुत सारे अलग-अलग टाइप के जो है वो मेडिसिन्स जो है वो मैन्युफैक्चरिंग करती है, उनका मार्केटिंग भी करती है, और उसका जो हेडक्वार्टर्स जो है वो यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर है। आगे कुछ जाने ये मेडिकेशन के बारे में तो स्टेमिटील का सबसे पहले लेबल स्टडी करते हैं। तो सबसे पहले लिखा हुआ है कि आर एक्स मतलब कि ये प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है, कि प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही आपको ये मेडिकेशन को यूज़ करना है। सेकंड, यहाँ पे हिंदी में भी उसका नाम लिखा है स्टेमिटील, एबॉट फार्मास्यूटिकल उसके मैन्युफैक्चर है। फिर यहाँ पे डायरेक्शन लेके के फॉर I am injection, मतलब कि स्टेमिटील का जो इंजेक्शन है वो सिर्फ और सिर्फ इंट्रामस्कुलरली ही पेशेंट को दिया जाता है। और ये एम्प्यूल्स के जो है उसके अंदर एक एम एल जितना मेडिकेशंस रहेगा।
कि एक एम एल जो है वो रहेगा और जिसके अंदर 12.5 मिलीग्राम जितना Prochlorperazine जो है वो उसके अंदर डिजोल्व होता है। तो जब आप एक एम एल जितना मेडिकेशन इंजेक्ट करते हैं पेशेंट को इसके एम्प्यूल में से, तो 12.5 मिलीग्राम जितना मेडिकेशन डिलीवर होता है। तो यहाँ पे देखो डिटेल लिखा है लेबल के पीछे की साइड हम देखें तो लिखा है कि ईच एम एल, कि एक एम एल के अंदर Prochlorperazine मेसाइलेट कितना है एज पर इंडियन फार्माकोपिया के स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग टू, तो वो है 12.5 मिलीग्राम। और जो वाटर यूज़ किया गया है स्टेराइल वाटर की, जिसको वाटर फॉर इंजेक्शन कहते हैं, वो सफिशिएंट क्वांटिटी में ऐड किया गया है। और स्टोरेज जाने तो स्टोर करते हैं तीस डिग्री या फिर उससे कम टेम्परेचर पे और प्रोटेक्ट किया जाता है लाइट से। बाकी शेड्यूल एच की यहाँ पे Warning लिखी हुई है कि प्रॉपर मेडिकल प्रैक्टिशनर के प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही आपको उसको जो है वो रिटेल में बेचना रहता है। बाकी यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग की डिटेल लिखी हुई है और साथों साथ मार्केटिंग बाय लिखा है कि Abbott healthcare private limited. आगे जाने तो Prochlorperazine के बारे में हम जाने तो Prochlorperazine एक काफ़ी पॉपुलर Antiemetic ड्रग है। तो ये खास आपको याद रखना है कि Stemetil जो है वो ब्रांड नेम पर उसके अंदर रहा जो मेडिकेशन है वो है Antiemetic है। और ये मेडिकेशन क्या करती है, और डी टू ब्लॉकर ड्रग है, मतलब कि डी टू रिसेप्टर एंटागनिस्ट होने के कारण डी टू का मतलब होता है डोपामाइन। तो डोपामाइन के जो डी टू रिसेप्टर होते हैं उनको ब्लॉक करके अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन देती है। तो जो स्पेशली क्या होता है कि समझो कि डी टू रिसेप्टर को ब्लॉक किया जाएगा तो जो डोपामाइन होता है उसकी इफेक्ट जो है वो कम हो जाती है। तो डोपामाइन की जो एक्शन होती है हमारे ब्रेन के अंदर तो वो धीरे धीरे जो है वो काफ़ी कम हो जाती है। एंड इसी के कारण ये मेडिकेशन जो है वो वर्टिगो और जो उल्टी वगैरह होती है उसके इलाज में Use होती है, जिससे उसको Antivertigo मेडिकेशन कही जाती है। मतलब कि वर्टिगो मतलब कि जो चक्कर वगैरह आते हैं उसके इलाज में Use की जाएगी और साथ ही साथ जो उल्टी वगैरह होती है उसमें भी ये मेडिकेशन जो है वो Use होती है एज अ Antiemetics. फिर आगे जाने उसके बारे में और डिटेल तो Prochlorperazine जो क्या करता है कि डी टू रिसेप्टर को ब्लॉक करता है। तो कुछ स्टडीज़ में ऐसा भी देखा गया है कि वो एक माइल्ड एंटीसाइकोटिक के तौर पे काम करता है, कि जो अलग अलग एंटीसाइकोटिक्स ड्रग होती है कि जो साइकियाट्रिक डिसऑर्डर्स के अंदर Use की जाती है, तो उसी तरह इसके भी कुछ ऐसे इफेक्ट जो है वो देखी गई है कि वो एज अ माइल्ड एंटीसाइकोटिक काम कर सकता है। बट ये मेडिकेशन बहुत ही कम प्रीफर की जाती है कि जो एनजाइटी जैसे जो प्रॉब्लम होते हैं या फिर सिजोफ्रेनिया है या फिर उसके जैसे दूसरे साइकेट्रिक डिसऑर्डर्स के अंदर बहुत ही कम जो है वो उसको प्रिस्क्राइब की जाती है। बट ज़्यादातर उसका जो मेन बेसिक Use हम देखें तो वो Antiemetic एंड Antivertigo के तौर पे Use किया जाता है।
ये इंजेक्शन के बारे में और जाने तो और 12.5 मिलीग्राम जितना ड्रग रहता है एक एम एल के अंदर, और ये इंजेक्शन को जो है वो मसल्स में देते हैं पेशेंट को, और वो भी एक्सपर्ट के द्वारा। तो इसीलिए यहाँ पे हमने लेबल स्टडी भी की थी जिसके अंदर जाना कि सिर्फ और सिर्फ इंट्रामस्कुलरली ही ये इंजेक्शन को दिया जाता है प्रॉपर एक्सपर्ट्स के द्वारा। तो उसके यूज़ हम देखें तो ये कौन से अलग अलग ट्रीटमेंट में यूज़ किया जाता है। एक तो नोजिया एंड वॉमिटिंग, कि जब आपका जी घबराता है, वॉमिटिंग जैसी होती है और उस वक्त समझो कि आप ओरल टैबलेट नहीं ले पाते। अभी आप समझिए कि Prochlorperazine के टैबलेट्स भी अवेलेबल है और साथ ही साथ दूसरे भी बहुत सारे Antiemetics मेडिकेशंस टैबलेट फॉर्म में अवेलेबल है। पर कई बार क्या होता है कि जब नोजिया वॉमिटिंग जैसी कंडीशन होती है तो उस वक्त पेशेंट कई बार ओरल टैबलेट नहीं ले पाते कि काफ़ी सीवियर वॉमिटिंग हो रही है, तो उस वक्त वो जो है वो टैबलेट डोजेस फॉर्म जो है वो नहीं ले पाता। तो उस वक्त आप उसको इंजेक्शन के थ्रू ये मेडिकेशन देते हैं कि जिससे नोजिया वॉमिटिंग जो है वो कम हो जाती है। तीसरा, कई बार जो माइग्रेन टाइप का जो हेडेक होता है तो उसके इलाज में भी स्टेमिटिल का इंजेक्शन जो है वो पेशेंट को दिया जाता है। चौथा कंडीशन हम देखें तो वर्टिगो, कि जब किसी को चक्कर आते हैं, काफ़ी स्पिनिंग जैसा फील होता है कि काफ़ी चक्कर आ रहा है, आसपास जो पूरी दुनिया हो ऐसे लग रही है कि घूम रही है, ऐसा फील होता है, तो ऐसे कंडीशन में भी ये यूज़ की जाती है। फिर शॉर्ट टर्म एनजाइटी, कि शॉर्ट टर्म के लिए कोई चिंता वगैरह हो रही है आपको कम समय के लिए, तो उसको दूर करने के लिए भी ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है, बट बहुत रेयरली प्रिस्क्राइब की जाती है। एंड मॉर्निंग सिकनेस, कि कई बार क्या होता है कि प्रेगनेंसी के अंदर एक सिम्टम ये बनता है मॉर्निंग सिकनेस, बट बहुत ही कम केसेस में ये यूज़ किया जाता है प्रेगनेंसी के दौरान। बट प्रेगनेंसी के सिवा दूसरे भी कुछ ऐसे रीजंस होते हैं कि उसके कारण कई बार आप हैंगओवर जैसा फील करते हैं, मॉर्निंग सिकनेस जैसा फील करते हैं, तो ऐसे कंडीशन में भी स्टेमिटिल के इंजेक्शन यूज़ किए जाते हैं कि अर्ली मॉर्निंग आपको नोजिया वॉमिटिंग जैसा फील होता है, हेडेक या फिर माइग्रेन जैसे फील होता है, तो ऐसे जो मॉर्निंग सिकनेस के जो सिम्टम्स डेवलप होते हैं आपके अंदर, तो उसको ठीक करने के लिए भी स्टेमिटिल का इंजेक्शन जो है वो दिया जाता है। अब उसके Dose के बारे में हम समझे तो इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन के Dose के बारे में समझे तो मिनिमम Dose उसका रहेगा 12.5 मिलीग्राम पर डे। मतलब कि ये जो इंजेक्शन है वो आप मिनिमम Dose में आप Use करो तो दिन में एक ही बार जो है वो दिया जा सकता है, और वन एम एल जितना ये मेडिकेशन की जिसके अंदर 12.5 एम जी रहेगा Prochlorperazine. और मैक्सिमम Dose में समझो कि आप Use करते हैं तो ओडी की बजाय आप बीडी मतलब कि दिन में दो बार यूज़ कर सकते हैं, मतलब कि वन प्लस वन एम एल इस तरह से आप जो है वो यूज़ कर सकते हैं इंजेक्शन। बट दोनों Dose के बीच में मिनिमम ट्वेल्व आवर का गैप रखना काफ़ी ज़रूरी है कि डिवाइडेड Dose में आप दीजिए कि पहला इंजेक्शन जिस टाइम पे दिया है उसके बाद जब सेकंड इंजेक्शन आप देते हैं तो एटलीस्ट दो इंजेक्शन के बीच में ट्वेल्व आवर का जो है वो डिफरेंस खास करके होना चाहिए। एंड कभी भी ये मेडिकेशन को हायर Dose में यूज़ ना करें, because उसके कुछ मैं सीरियस Side effect आपके साथ डिस्कस करूंगा, जैसे कि ऑर्थोस्टेटिक हाइपोटेंशन जैसी कंडीशन हो सकती है। उसका मतलब ये होता है कि अचानक से सडनली जो ब्लड प्रेशर जो है वो रिड्यूस हो जाना, कि जो नॉर्मल ब्लड प्रेशर हम जानते हैं कि 120 एंड 80 जितना होता है, कि सिस्टोलिक 120 और डायस्टोलिक 80, पर ये इंजेक्शन समझो कि यूज़ किया जाता है तो उससे ये एक Side effect डेवलप होती है। और अगर कोई हाई Dose में यूज़ कर देता है तो ये Side effects ज़रूर से नोटिस की जा सकती है कि जिसके अंदर पेशेंट का ब्लड प्रेशर और 90-60 से भी काफ़ी कम हो जाएगा, कि जिसको हम हाइपोटेंशन कहते हैं, और ये अचानक से ब्लड प्रेशर जो है वो कम हो जाएगा। तो ये खास ध्यान रखें कि प्रॉपर Dose में और मेडिकल सुपरविज़न में ही ये इंजेक्शन को यूज़ करें। फिर स्लीपीनेस जैसा फील कर सकता है पेशेंट कि उसको नींद आती रहेगी, डिजीनेस जैसा फील करेगा, और ब्लर विज़न कि यहाँ पे आप देखो कि ये जो पिक्चर जैसे दिख रहा है ऐसा आपको दिखाई देगा कि आप आपके आसपास जितनी भी अलग अलग चीज़ें देखते हो आपको वो ब्लर दिखा देख सकती है, धुंधला आपकी रोशनी जो है वो आंखों की धुंधली हो सकती है, तो ये एक Side effect डेवलप होता है। फिर रेस्टलेसनेस जैसी कंडीशन फील होती है, और सेडेशन एंड डिजीनेस, कि सेडेशन मतलब कि नींद आते रहना या फिर डिजीनेस जैसा पेशेंट जो है वो फील करता है अगर ये इंजेक्शन को लंबे समय तक यूज़ करता है या फिर हाई Dose में दे दे। दूसरी एक फेमस Side effect इससे डेवलप होती है जिसको मेडिकल टर्म्स के अंदर कहा जाता है एनएमएस। एनएमएस का फुल फॉर्म होता है न्यूरोलेप्टिक मैलिग्नेंट सिंड्रोम। तो उसके अंदर कुछ हम सिम्टम्स देखें तो हाई फीवर या फिर स्वेटिंग, कि अगर ये इंजेक्शन काफ़ी हाई Dose में कोई यूज़ करता है, लंबे समय तक यूज़ करता है, तो ये कंडीशन फील प्रोड्यूस होती है कि जिसको न्यूरोलेप्टिक मैलिग्नेंट सिंड्रोम कहा जाता है, कि जिसके अंदर पेशेंट को फीवर आता है, मतलब कि बुखार आता है और साथों साथ काफ़ी पसीना उसकी बॉडी के ऊपर आपको देखने को मिलेगा। दूसरा स्टिफ मसल, मतलब कि जो हमारे जो मसल्स होते हैं उनका अकड़ जाना, ऐसी कंडीशन के यहाँ पे आप देखो कि जो पर्सन फील कर रहा है जॉइंट या फिर जो मसल्स होते हैं वहाँ पे स्टिफनेस प्रोड्यूस होना। फिर जो नेक के जो मसल्स होते हैं कि यहाँ पे वहाँ पे स्पाजम्स जैसा फील करना, स्पाजम्स जैसा फील करना, कन्फ्यूज़न जैसा फील कर सकते हैं पेशेंट।
इरेगुलर पल्स और ब्लड प्रेशर के, ब्लड प्रेशर आपका इरेगुलर हो सकता है, पल्स इरेगुलर, हार्ट बीट जो है आपके हार्ट रेट वो इंक्रीज हो सकते हैं, और एबनॉर्मल हार्ट रिदम की जिसको अरिथमियाज हम कहते हैं कि इरेगुलर कि कई बार हार्ट रेट इंक्रीज हो जाए या फिर हार्ट रेट डिक्रीज हो जाए, तो ऐसे कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी डेवलप होते हैं कि जब पेशेंट को न्यूरोलेप्टिक मैलिग्नेंट सिंड्रोम जैसी कंडीशन फील होती है स्टेमिटिल इंजेक्शन के यूज़ करने के बाद। बाकी उसके कुछ हम वार्निंग्स वगैरह देखें तो कि कौन सी कंडीशन में आपको स्टेमेटिल का इंजेक्शन यूज़ नहीं करना है। तो पहली कंडीशन ये है कि अगर कोई भी सीरियस साइड इफ़ेक्ट्स जो है वो देखने को मिलते हैं आपकी बॉडी के ऊपर कि ये इंजेक्शन के यूज़ करने के बाद कोई भी सीरियस साइड इफ़ेक्ट्स जो अभी हमने डिस्कस की उनमें से कोई भी साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलती है तो ये इंजेक्शन को यूज़ ना करें। फिर आपको जो है वो एलर्जी है Prochlorperazine की तो भी ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें। तीसरी कंडीशन कि आपके बॉडी के अंदर प्रोलैक्टिन का लेवल काफ़ी हाई है तो भी ये स्टेमेटिल इंजेक्शन यूज़ ना करें। चौथी कंडीशन, अगर आप ब्रेस्ट कैंसर के पेशेंट हैं तो उनके लिए भी यूज़ नहीं करना चाहिए। अगर कोई पेशेंट ओवरवेट है, मतलब कि उसका वेट काफ़ी ज़्यादा है, बीएमआई निकाल के आप चेक करो तो उसका बीएमआई काफ़ी हाई आ रहा है, ओवरवेट की रेंज में आ रहा है तो भी यूज़ ना करें। या फिर पेशेंट को एनीमिया है, ऑलरेडी उसकी बॉडी के अंदर आरबीसी जो है वो कम है, एचबी कम है तो भी यूज़ ना करें। और ब्लड प्लेटलेट समझो कि किसी के अंदर कम है, ऐसे लोग भी ये इंजेक्शन को यूज़ ना करें। और ऐसे पेशेंट के जिनके बॉडी के अंदर कैल्शियम की मात्रा कम है, मैग्नीशियम कम है एंड पोटेशियम कम है उनके ब्लड के अंदर, तो ऐसे सभी कंडीशंस के अंदर यूज़ ना करें। Because कई बार क्या होता है कि अगर आपको ये मेडिकेशंस की एलर्जी हो तो उसकी एलर्जी के कारण इस तरह से स्किन के ऊपर एलर्जिक रिएक्शंस डेवलप होना स्टार्ट हो जाती है और दूसरे भी हाइपर सेंसिटिव रिएक्शंस जो वो देखने को मिलती है ये इंजेक्शन लेने के बाद। तो अगर कोई भी ऐसे साइड इफेक्ट फील होती है तो तुरंत ये इंजेक्शन को लेना बंद कर दे। या फिर प्रोलैक्टिन ज़्यादा है, ब्रेस्ट कैंसर के पेशेंट है, एनीमिक है, ओवरवेट है, प्लेटलेट्स आपके कम है, कैल्शियम, मैग्नीशियम, पोटेशियम या फिर उसके जैसे जो जो एलिमेंट्स है वो आपकी बॉडी के अंदर कम है, ब्लड के अंदर कम है, तो भी ये इंजेक्शन यूज़ ना करें। प्रेगनेंसी के दौरान हम बात करें तो ये कैटेगरी सी का ड्रग है, मतलब कि कई बार जो एनिमल स्टडीज़ वगैरह होती है ये ड्रग्स की, तो एनिमल्स के ऊपर कई बार हार्मफुल इफ़ेक्ट्स जो वो देखने को मिलते हैं। तो ये मेडिकेशन को अवॉइड करनी चाहिए because animals के ऊपर रिस्क दिख रहा है ये मेडिकेशन को यूज़ करने पर। तो ऑब्वियसली अगर समझो कि ह्यूमन के लिए भी यूज़ किया जाए तो वहाँ पे भी शायद रिस्क जो है वो हमें देखने को मिले। सो कैटेगरी सी की ड्रग होने के कारण आप जो है वो अवॉइड करें, वही सही रहेगा कि अवॉइड करें आप प्रेगनेंसी के दौरान यूज़ करने से।
सो प्रेगनेंसी के दौरान जो है वो उसको लेना जो है वो सही नहीं है, प्रेगनेंसी या फिर ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान। और स्पेशली हम समझे तो प्रेगनेंसी के दौरान खासकर जो कुछ लोगों को कॉम्प्लिकेशंस होते हैं तो हम सेफ साइड पे रहे वो अच्छा रहेगा और प्रेगनेंसी के दौरान उसको यूज़ ना करें। अगर आपको प्रेगनेंसी के दौरान ये मोशन सिकनेस वगैरह होता है तो उसके लिए एक सेफ अल्टरनेटिव मेडिकेशन है वो है डॉक्सिलामाइन सक्सीनेट। तो ये जो है वो आप यूज़ कर सकते हैं कि अगर आपको मॉर्निंग सिकनेस या फिर मोशन सिकनेस या फिर उल्टी जैसा हो रहा है, वॉमिटिंग ज़्यादा हो रही है, नोजिया वॉमिटिंग फील होता है प्रेगनेंसी के दौरान, बट और स्टेमिटील इंजेक्शन जो है वो यूज़ नहीं करना चाहिए। तो ये था हमारा स्पेशल VIDEO LECTURE Stemetil के बारे में। तो इसी तरह से सीखे अलग अलग दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में, उनके dose, side effect, contraindications, warning सरल भाषा में एक साल तक PHARMAROCKS के मोबाइल एप्लीकेशन पे, जहाँ पे सीखे अलग अलग दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में, उनके dose, side effect, warning, contraindication सरल भाषा में एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में। तो डाउनलोड करें आप PHARMAROCKS Android application Google Play Store पे, Apple iPhone app on App Store या फिर 9016312020 पे आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो study material, test series and VIDEO LECTURE के लिए जरूर से डाउनलोड करें आप PHARMAROCKS या फिर 9016312020 नंबर पे कांटेक्ट करें। Good luck and all the best.